Hello everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे chemogeny के बारे में। सबसे पहले देखिए कि chemogeny क्या होता है। लिविंग ऑर्गेनिजम्स, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स आप देख रहे हो, उनकी जो केमिकल इवोल्यूशंस कैसे हुआ था धरती के अंदर, यानी कि शुरुआत, लाइफ की जो शुरुआत है केमिकल प्रोसेस के दौरान कैसे स्टार्ट हो रहा था, उसके बारे में हम जो स्टडी करते हैं हम उसको बोलते हैं chemogeny. केमो का मतलब है कि केमिकल एंड जेनी का मतलब है कि फॉर्मेशंस, केमिकल इवोल्यूशंस के बारे में हम स्टार्ट करेंगे। Chemogeny is the formation of complex organic molecule. Complex organic molecule बोलेंगे तो हमारे पास होता है प्रोटीन, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। तो अब यदि बात करेंगे, जितने भी आपको पता होगा कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स आप देख रहे हो सबकी बॉडी सेल से बनी हुई है। Cell is the unit of life. फिर सेल मिलके टिश्यू बनाएंगे, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम, ये से पूरा का पूरा एक लिविंग ऑर्गेनिज्म बन जाएंगे। मच्छर हो, ह्यूमन हो, कोई भी बन जाएगा। तो यदि आप सेल की इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक स्टडी हम करेंगे, सेल के एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन से घिरी हुई है, न्यूक्लियस होता है, हर एक ऑर्गेनेल के भी तो मेम्ब्रेन होता है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसे बने हुए हैं? फॉस्फोलिपिड बायलेयर में, यानी कि और बीच बीच में आपको प्रोटीन होता है। फॉस्फोलिपिड, प्रोटीन है ना, सेल के अंदर भी कार्बोहाइड्रेट होता है और न्यूक्लियस के अंदर आपकी डीएनए प्रेजेंट होता है जो कि न्यूक्लिक एसिड्स होता है, ठीक है। तो कोई भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी जो होता है वही इस तरीके से आपकी सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल मिलके जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल से बने हुई हैं। आज हमारे पास सारे के सारे knowledge है कि हर एक सेल्स जो होता है, ठीक है, उनके अंदर कौन सी केमिकल कंपाउंड पाया जाता है, हर एक कंपाउंड की क्वांटिटी कितना रहना चाहिए ताकि एक लिविंग सेल बन सकता है, सारे knowledge है। लेकिन लैबोरेटरी के अंदर हम ये चीज़ नहीं कर पाएंगे। और अभी जो चीज़ें हो रहा है, अभी कोई लिविंग ऑर्गेनिजम्स लिविंग ऑर्गेनिजम्स को पैदा कर रहा है, ठीक है। लेकिन जब लाइफ की शुरुआत हुआ था वो नॉन लिविंग चीज़ों से कैसे बन रहा था उसके बारे में हम डील करेंगे। कौन सी ऐसा केमिकल रिएक्शन चल रहा था जिसके दौरान जो नॉन लिविंग एटम्स होते हैं, आपने पीरियोडिक टेबल के अंदर जितने पढ़े हैं ना, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, ये सारे एटम्स होते हैं, वो आपस में मिलके कैसे मॉलिक्यूल बना रही हैं। मॉलिक्यूल का मतलब है कि जैसे एन टू ये मॉलिक्यूल हो गया, ओ टू, ठीक है, ये मॉलिक्यूल हो गया, मिलने के बाद मॉलिक्यूल, फिर मॉलिक्यूल मिलने के बाद सिंपल मॉलिक्यूल्स बनाएंगे, फिर और सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल और फिर सिंपल मतलब कि कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल मिल रहा है और ये सारे कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल मिलके बना रही है सेल, ठीक है। सो आइए हम बात करते हैं, ये आपने इंट्रोडक्शन के तौर पे लिख सकते हो कि chemogeny ये होता है definitions and it is the chemical evolution of life on earth. धरती के अंदर लाइफ की जो शुरुआत है वो केमिकली कैसे फॉर्मेशन हुआ है उसके बारे में हम स्टडी करेंगे और उनके बारे में उनके सारे स्टेप्स हम देखेंगे। स्टेप्स क्या होते हैं, steps involve in the chemogeny. जैसे कि सबसे पहले होता है एटॉमिक फेज। जैसे मैंने आपको बताया कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं सबसे पहले एटमॉस्फेयर उस टाइम पे जो शुरुआत दौर की जो एटमॉस्फेयर था ये आपकी, उसके अंदर नाइट्रोजन, ठीक है, ये सारे एटम फॉर्म में था। फिर आपस में एटम आपस में रिएक्शन किए। रिएक्शन करने के लिए जो एनर्जी था ये हीट से मिल रहा था। क्यों? क्योंकि हॉट मतलब उस टाइम पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा था। ग्रेजुअली जैसे जैसे टाइम गुजरता गया टेम्परेचर डाउन हुआ, यानी कि डिक्रीज हुआ। उसके बाद ये रिएक्शन जो है ना आगे की ओर प्रोसीड किया, मॉलिक्यूल बन गया। फिर मॉलिक्यूल मिलने के बाद सिंपल मॉलिक्यूल बना, सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल बना, फिर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल बना। और वही सेल तो आज का ही तो रिजल्ट है। तो अब हम देखेंगे एटॉमिक फेज। जैसे कि आपको बताए थे कि अर्ली एटमॉस्फेयर के अंदर आपको इस तरीके से एटम मिल रहा था, लेकिन फ्री ऑक्सीजन नहीं था। ये चीज़ याद रखिए, फ्री ऑक्सीजन जो था वो एब्सेंट था, इसलिए अर्ली एटमॉस्फेयर को हम रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट कहते हैं। यहाँ से एमसीक्यू बन सकता है, अर्ली एटमॉस्फेयर जो ऑक्सीडाइजिंग था या रिड्यूसिंग था, या अब का अभी जो एटमॉस्फेयर है ऑक्सीडाइजिंग एटमॉस्फेयर है, क्यों? क्योंकि अभी की जो एटमॉस्फेयर के अंदर ऑक्सीजन प्रेजेंट है, उस टाइम पे प्रेजेंट नहीं था। क्यों नहीं था? जो हाइड्रोजन एटम्स था ये ऑक्सीजन के साथ मिलके वाटर बना लिया, ठीक है, तो इसलिए फ्री ऑक्सीजन आपको उस टाइम के एटमॉस्फेयर पे नहीं मिल रहा था। और उस टाइम पे जो लाइफ की शुरुआत था वो अनएरोबिक ऑर्गेनिजम्स थे, याद रखिए, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम देखेंगे एटॉमिक फेज के बाद एटम मिलने के बाद इस सिंपल मॉलिक्यूल बनाएंगे। जैसे नाइट्रोजन था तो N2 बना लेगा, हाइड्रोजन H2 बनाएगा, वो सिंपल मॉलिक्यूल इस तरीके से बन जाएगा। हाइड्रोजन एटम जो है ये फिर क्या करेगा, नाइट्रोजन के साथ मिलके अमोनिया बना लेगा, और ठीक है, तो इस तरीके से उन्होंने free atoms combine to form simple molecule, जैसे कि H two, N two, H two O, water, methane, ammonia, ये सारे के सारे बन गया। तो इसलिए जो पहली जो लाइफ मतलब कि धर, धरती के अंदर जो मॉलिक्यूल बना था, हमने वाटर एंड साथ ही साथ हमने अमोनिया उसको मानते हैं, ठीक है। अच्छा, और पहले की जो एटमॉस्फेयर था वो रिड्यूसिंग एटमॉस्फेयर था, अभी का जो एटमॉस्फेयर है ऑक्सीडाइजिंग एटमॉस्फेयर है, आप यह समझ लीजिए। उसके बाद हम बात करेंगे कैसे सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल बन रहा है। सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल का नाम होता है जैसे आपकी अमीनो एसिड्स हो गया, आपकी ग्लिसरॉल हो गया, फैटी एसिड्स हो गया, आपकी ग्लूकोज वगैरह मोनोसैकेराइड्स हो गया, ये सब होते हैं सिंपल मॉलिक्यूल्स, ठीक है। सिंपल मॉलिक्यूल्स जो होते हैं जैसे राइबोज मतलब शुगर है, ribose sugar, deoxyribose sugar, glucose, ये सारे सिंपल मॉलिक्यूल्स होते हैं। वो कैसे बनेंगे देखिए, होता क्या है, सो, आपकी ये चीज़ें बनाने के लिए आपको carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, sulphur, ये तीनों, ये मतलब कि छह चीज़ आप देख रहे हो ना, ठीक है, ये चीज़ आपस में कंबाइन होके वो चीज़ बनाएंगे। अब देखिए तो formation of the simple organic molecule, C S two, carbon dioxide, water मिलने के बाद शुगर बना सकते हैं, ग्लिसरॉल बना सकते हैं, शुगर जो कि पॉलीसैकेराइड्स बनाएगा, ग्लिसरॉल जो कि फैटी एसिड्स बनाएगा। फिर आपको S C N N H H two E मिलने के बाद प्यूरिन पिरिमिडिन बनाएंगे। प्यूरिन पिरिमिडिन क्या होता है, डीएनए की जो नाइट्रोजनस बेसिस होता है ना, ए टी जी सी अपने पढ़े होंगे, प्यूरिन ये दोनों आ जाएंगे प्यूरिन कैटेगरी में। एंड सी यू टी जो होता है मतलब कि साइटोसिन, यूरासिल एंड थायमिन, ये आपकी पायरिमिडिन कैटेगरी के अंदर आ जाएंगे। फिर अमीनो एसिड्स बनेगा। अमीनो एसिड्स आपको पता है अमीनो ग्रुप एक रहता है, एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप रहता है, उसके साथ हाइड्रोजन, ये आपके आर ग्रुप जो कि चेंज होता है amino acid to amino acids. तो इतने चीज मिलेंगे तो अमीनो एसिड्स बना लेंगे, ठीक है। तो सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल कैसे बनेंगे देखिए, अमीनो एसिड्स सारे आपस में मिलने के बाद they will form a polypeptide chain, यानी कि प्रोटीन चेन बनेगा। उसको एक्सपेरिमेंटली भी हमने प्रूव करके देखा है कि अमीनो एसिड्स कैसे पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू जुड़ते हैं, जुड़ने के बाद वो पॉलीपेप्टाइड बनाते हैं, ठीक है। वो चीज़ को हम एक्सपेरिमेंटली प्रूव करके देखेंगे कि किस तरीके से ये चीज़ बन रहा है। यदि आप बात करोगे कौन सी मॉलिक्यूल कैसे बन रहा है, देखिए बहुत सारे शुगर यानी कि मोनोसैकेराइड जो होते हैं आपस में मिलकर पॉलीसैकेराइड्स बनाएंगे, फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल मिलके आपकी फैट बनाएंगे, अमीनो एसिड्स बहुत सारे मिलके प्रोटीन बनाएंगे या पॉलीपेप्टाइड बनाएंगे। नाइट्रोजनियस बेसिस जो है आ, मतलब कि शुगर फॉस्फेट प्लस एटीजीसी के बीच में कोई है ना, ये मिलने के बाद आपका डीएनए आरएनए ये बनाएंगे, ठीक है। न्यूक्लियोटाइड प्लस न्यूक्लियोसाइड्स, बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड मिलके न्यूक्लिक एसिड यानी कि डीएनए या आरएनए ये बना सकते हैं। एक्सपेरिमेंटली प्रूफ देखेंगे क्योंकि इस तरीके से चीज़ें आपस में मिलने के बाद जैसे सिंपल मॉलिक्यूल आपकी अमोनिया हो सकता है, मीथेन हो सकता है, मीथेन हो सकता है, हाइड्रोजन हो सकता है, ये सारे चीज़ें मिलने के बाद आपको अमीनो एसिड्स मिल रहा है, ठीक है। आपको ग्लाइसिन मान लीजिए मिल रहा है, इसका एक एक्सपेरिमेंटल प्रूफ तो चाहिए ना, ऐसा तो नहीं आपके हवा में बात कर लोगे सारी चीज़ें हो जाएगा। सबसे पहले थ्योरेटिकल प्रूफ दिए थे ओपारिन हाल्डेन ने, ठीक है, ओपारिन हाल्डेन ने, लेकिन उसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव किए थे Urey Miller, Stanley Miller, Urey Miller. उन्होंने एक फ्लास्क के अंदर, यहाँ पे यदि आप देख सकते हो, एक फ्लास्क के अंदर उन्होंने मीथेन, अमोनिया एंड हाइड्रोजन के ratio two is to one is to two ratio में उन्होंने लिए थे। वहाँ पर उन्होंने इलेक्ट्रिक की स्पार्कलिंग दिया क्योंकि इनिशियल एटमॉस्फेयर में जो थंडरस्टॉर्म हो रहा था ना, बिजली चमक रहा था, उस टाइम से वहाँ से क्या मिल रहा था, उसको एनर्जी मिल रहा था। उसके दौरान ये जो मिक्सचर है आपस में रिएक्शंस किए, रिएक्शन और एनवायरनमेंट भी हाई टेम्परेचर की था। रिएक्शन करने के बाद they will form a amino acid, जिसको हम बोलते हैं ग्लाइसिन, सिंपलेस्ट अमीनो एसिड्स वगैरह उनको मिला था, ठीक है। तो उन्होंने एकदम लैबोरेटरी के अंदर वही प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर वाला कंडीशंस क्रिएट किए, उन्होंने रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट रखा, उन्होंने 800 डिग्री सेल्सियस की जो टेम्परेचर है उसको प्रोवाइड किया। प्रोवाइड करने के बाद हॉट वाटर से मतलब कि एनवायरनमेंट को टेम्परेचर भी हाई उन्होंने मेंटेन किया। मेंटेन करने के बाद जब वो चीज़ों पास आउट किया और पास आउट करने के बाद वेपर रिमूव हो गया और जो चीज़ें बन गया वहाँ से उनको मिला ग्लाइसिन, ठीक है, जो simplest amino acid glycine, alanine वगैरह उनको मिल गया, फिर ग्लूकोज वगैरह मिला, फिर ग्लिसरॉल्स, ठीक है। वहाँ से उन्होंने बताया कि ये सारे मॉलिक्यूल फिर, फिर क्या हो रहा है, टेम्परेचर लगभग वन हंड्रेड के आसपास हो चुका था उस टाइम पे, ये बिलियन ईयर्स एगो की बात हो रहा है, ठीक है ना। टेम्परेचर थोड़े बहुत डिक्रीज हो सकता है, फिर ये आपस में ज्वाइन होके आपकी कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल बना रही हैं। वही कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल से तो ही हमारा ऑर्गेनल्स बने होते हैं ना, जैसे हमने बताया कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड बाइलेयर से बने हुए हैं। तो ये मतलब कि वो लिपिड की जो लेयर था, लिपिड की लेयर क्या क्या, और जो शुरुआत लाइफ था आपकी किसके अंदर स्टार्ट हुई है, शुरुआत की जो लाइफ है ये ओशन के अंदर स्टार्ट हुआ था। तो उन्होंने एक लेयर बना लिया जो कि ओशन की एनवायरनमेंट से अपनी एनवायरनमेंट को अलग किया, ठीक है। तो इसलिए वो बन गया एक मेम्ब्रेन। फिर उसके अंदर उनका एनवायरनमेंट कुछ अलग हो गया, ये सारे चीज़ें आपस में आ, क्या हो गए, इंटरेक्ट किए, फिर एक आरएनए कंटेंट बना जो कि हाईली रिएक्टिव था। तो इस तरीके से लाइफ की फॉर्मेशन हो रहा। यहाँ तक अपने chemogeny के अंदर इतने चीज़ इंक्लूड कर सकते हो। नेक्स्ट क्लास क्लास में हम बात करेंगे आरएनए के बारे में, ठीक है। I hope आपको chemogeny क्या होता है समझ में आएगा। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, आपके दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.